नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आज का ट्रेनिंग सेशन में। आज का जो ट्रेनिंग सेशन है वो है ऑफिसेस में गवर्नमेंट ऑफिशियल का विजिट में हमें क्या करना चाहिए, Baggage Checking का तरीका क्या है और Laptop Checking का तरीका क्या है। इस ट्रेनिंग के माध्यम से मुझे बहुत विश्वास है और आशा भी है कि आप इससे सीखेंगे और आप जो भी आप काम करेंगे वो उसमें एक्यूरेसी बहुत अच्छा होगा और हमारा जो ऑपरेशंस है बहुत इफेक्टिव तरीके से चलेगा। गवर्नमेंट ऑफिशियल, गवर्नमेंट ऑफिशियल क्या है, कौन होते हैं गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स, हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे गवर्नमेंट ये गवर्नमेंट के तरफ से आया है, इसकी परिभाषा क्या है, इसके बारे में हम पहले जानेंगे। So any authority representing central and state government department और courts can be government official. इसका मतलब है कि कोई भी आदमी जो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, केंद्र सरकार या राज्य सरकार को प्रतिनिधित्व करता है, उसका एम्प्लॉय है, या जो कोर्ट के थ्रू से आता है, कोर्ट का जो एम्प्लॉय है, उसे ही हम गवर्नमेंट ऑफिशियल कहते हैं। जैसे कि police, crime branch, army, SEZ के ऑफिशियल्स, इनकम टैक्स से आए हुए लोग, जीएसटी ऑफिस में काम करते हुए लोग, कोर्ट में काम करते हुए लोग, कोर्ट के जो एम्प्लॉय होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में काम करने वाले लोग, वाटर डिपार्टमेंट में काम करने वाले लोग, जीएसएमसी में काम करने वाले लोग, labour department, land and revenue या इलेक्शन कमीशन। इसके अलावा और भी बहुत तरह के गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं लोग, और जो लोग गवर्नमेंट में परमानेंट एम्प्लॉय है ऐसे लोगों को हम गवर्नमेंट ऑफिशियल कहते हैं। ऐसे लोग जब ऑफिस में आते हैं या अपने आप को बोलते हैं ऑफिस में आके कि मैं गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हूँ, तो उस हालत में हम मुझे क्या करना चाहिए, एज ए सिक्योरिटी प्रोफेशन मुझे क्या करना चाहिए, मेरा क्या जिम्मेदारियाँ होती हैं, इसके बारे में बताया गया है। सो, अगर कोई पर्सन या कोई बहुत सारे लोग आते हैं और अपने आप को बताते हैं कि वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से आए हैं, तो आपको ये करना चाहिए। पहला, उनको वेलकम करना चाहिए बहुत ही पोलाइट तरीके से और अच्छे तरीके से, जैसे उनको विश करना चाहिए good afternoon, good morning, good evening.
सर आप कहाँ से आए हैं उसके बारे में पता करना चाहिए। और उनको ऐसा फील होना चाहिए कि हम बहुत उनके साथ बहुत ही शिष्टाचार से पेश आ रहे हैं। इसके बाद उनकी एंट्री करनी चाहिए विजिटर रजिस्टर में। सो हो सकता है कि आपके फ्लोर में या आप जहाँ पर काम करते हैं वहाँ पर विजिटर रजिस्टर अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे केसेस में आप उनका नाम पूछेंगे कि आपका नाम क्या है सर बताइए, और वहाँ जहाँ भी आपको अवेलेबल है विजिटर रजिस्टर वहाँ पर आपको बता देना है कि ये पर्सन आए हैं इस डिपार्टमेंट से, इनका ये नाम है, तो एंट्री वहाँ पर हो जाएगी। सो बेसिकली दो तरह के गवर्नमेंट ऑफिशियल आते हैं। पहला जो होते हैं जो यूनिफॉर्म में रहते हैं, जिनको हम देख के ही पहचान पाते हैं कि ये गवर्नमेंट के लोग हैं, जैसे पुलिस वाले। सो, ऐसे बहुत सारे मौके होते हैं जिसमें पुलिस वाले विथ यूनिफॉर्म आते हैं और उनको देखने से ही पता चल जाता है कि वो पुलिस डिपार्टमेंट से है। तो अगर हमको देखने से पता चल रहा है कि वो पुलिस गवर्नमेंट ऑफिशियल है, अगर उनके यूनिफॉर्म से, तो हमको उनके आईडी कार्ड के बारे में नहीं पूछना है। अगर कोई सिविल में आता है और आपको अभी भी डाउट है कि ये पुलिस वाला तो बोल रहा पता नहीं है या नहीं है, तो आपको बहुत ही पोलाइटनेस से उनसे पूछना चाहिए कि सर क्या मैं आपका आईडी कार्ड देख सकता हूँ? तो वो पक्का आईडी कार्ड आपको दिखाएगा। अगर आईडी कार्ड दिखाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है और तब तो आपको पता ही चल जाएगा कि वो कौन सा डिपार्टमेंट से आया है। अगर आईडी कार्ड नहीं दिखाता है तो भी आपको पोलाइटली ही रहना है और उनसे किसी तरह का बहस में नहीं पड़ना है कि आप आईडी कार्ड नहीं दिखा रहे तो आपको अलाउड नहीं है। सो आपका काम है आईडी कार्ड के बारे में पूछना, अगर वो यूनिफॉर्म में नहीं है। अगर वो दिखाए तो बहुत अच्छा है, नहीं दिखाए कोई बात नहीं, आप आपके सुपीरियर को अपडेट करेंगे, मैंने आईडी कार्ड पूछा था, मैंने मतलब उन्होंने नहीं दिखाया। तीसरा जो हम काम क्या है करना है कि उनको इमीडिएटली जो भी आपके नज़दीक में कोई मीटिंग रूम है या कॉमन एरिया में कहीं पर सोफा चेयर्स वगैरह लगा हुआ है, तो उनको पोलाइटली बोलना है कि आप सर वहाँ पर जाके बैठिए, मैडम आप वहाँ जाके बैठिए, मैं अपने सुपीरियर को इन्फॉर्म कर रहा हूँ, वो अभी आएँगे और आपके साथ बात करेंगे। तो उनको एक जगह पे बैठा देना है। और नंबर फोर में आपको क्या करना है, आपको इमीडिएटली आपके सुपीरियर को इन्फॉर्म करना है। अगर आपके शिफ्ट में सुपरवाइजर अवेलेबल हैं तो सुपरवाइजर को इन्फॉर्म करना है, उनको बताना है कि ये गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स आए हुए हैं, इस फ्लोर में आए हुए हैं, इस जगह पे आए हुए हैं और मैंने उनको बैठा के रखा है, आप जल्दी आइए। अगर सुपरवाइजर अवेलेबल नहीं है तो आप आपके ऑफिसर को बता सकते हैं। अगर ये दोनों अवेलेबल नहीं है तो आपके असाइनमेंट मैनेजर जो भी हैं उनके आप बता सकते हैं। और उनको जब भी बताएँगे तो पूरा डिटेल्स के साथ बताइए, जितना जानकारी आपके पास है, जितनी जानकारी आपने इकट्ठा कर पाए है बताना है। जैसे आपने अगर उनसे पूछ लिया कौन सा डिपार्टमेंट से है, तो वो अगर बता रहे हैं कि मैं पुलिस डिपार्टमेंट से हूँ, तो आपको सुपीरियर को इन्फॉर्म कर, करते हुए ये बताना है कि वो पुलिस डिपार्टमेंट से है, उनका ये नाम है और मैंने उनको इस जगह पे बैठा के रखा है।
इसके बाद आपको करना क्या है, इसके बाद आपको आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद आपके जो भी सुपीरियर हैं वो आएँगे, वो अब उस अधिकारी से जो भी आए हुए हैं गवर्नमेंट से उनसे बात करेंगे और उनके आने का पर्पस पता करेंगे। अगर आपको आपका सुपीरियर पूछता है, बोलता है कि आप पता करो, ऐसे ही केसेस में जब आपको सुपीरियर बताता है, आपके सुपरवाइजर या ऐसा बोलते हैं कि तुम्हें पता करो, तभी आपको पर्पस पता करना है, अदरवाइज आपको पर्पस पता करने की जरूरत नहीं है। तो आप मैक्सिमम आपके सुपरवाइजर और एसओसी ही इसको डील कर लेंगे। अगर डील नहीं करते हैं, उनके आने में डिले हो रहा है, अगर मान लो जो आपके ऑफिशियल्स जो आए हैं वो वेट नहीं करना चाहते हैं, वो बहुत जल्दीबाजी में होते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो बहुत जल्दीबाजी में होते हैं, वो वेट करना नहीं चाहते हैं। तो अगर ऐसा केसेस में जब आपको क्या करना है, आपको उनका डिटेल्स लिख लेना है। अगर वो किसी तरह का नोटिस, कोई कागज आपको देना, ऑफिस में जमा करना चाहते हैं, देना चाहते हैं, तो ऐसा कॉपीज को आप कलेक्ट कर लेना है और उनका डिटेल्स लिख लेना है। और आपको जैसे ही आपका सुपीरियर आता है, आपका सुपरवाइजर, ऑफिसर कोई भी आते हैं, तो आपको वो डिटेल्स और वो जो भी नोटिफिकेशन आपको मिलता है वो उनको हैंडओवर कर देना है। सो बेसिकली हम लोगों ने आज सीख लिया है कि जब भी हमारे ऑफिस में कोई गवर्नमेंट से लोग आते हैं तो उनको हमको कैसे मैनेज करना है। हमारा मैनेज करने का तरीका बहुत ही सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ही पोलाइट रहना चाहिए, क्योंकि वो लोग केंद्र सरकार या राज्य सरकार से लोग होते हैं। सो हमारे तरफ से किया गया कोई भी गलत व्यवहार बड़ा गलत रूप से लिया जा सकता है। सो इसलिए आप जब भी कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल आता है उसको जैसे बताया गया तरीका है उसी से हैंडल कीजिए। और जब भी आप उसको मैनेज करते हैं तो आप बहुत सॉफ्ट और स्किलफुल तरीका से बात कीजिए। शिष्टाचार आपके पास रहना चाहिए, बहुत पोलाइटनेस रहना चाहिए। और जब भी ऐसा कुछ होता है तो आपका पहला कर्तव्य है कि आपके जो भी सुपरवाइजर वहाँ अवेलेबल है या एसओ अवेलेबल है उनको अपडेट कीजिएगा। इसके अलावा जो हम लोग आज सीखने वाले हैं वो है बैग चेकिंग। सो जैसे आपको पता है मोस्टली कंपनीज में इंफॉर्मेशन Security के वजह से बैग चेकिंग को रिस्ट्रिक्ट किया गया है, बैग चेकिंग पॉलिसी लगाया गया है। ये जरूरी नहीं कि हर कंपनी में रहे, मगर जिस कंपनी में रहती है उसका अपना एक प्रोसेस रहता है। तो मैं इसके बारे में थोड़ा जानकारी देना चाहता हूँ। आप जिस कंपनी में काम करते हैं उसमें बैग चेकिंग का प्रोसेस क्या है और हमें किस तरीका से बैग चेकिंग करना चाहिए। तो सबसे पहले तो है कि हमको 100% बैग चेकिंग करना है, एंट्री और एग्जिट। मतलब जब अंदर आता है कोई तब हमको उनकी बैग चेकिंग करनी चाहिए, और जब कोई बाहर जाता है तो उसकी बैग चेकिंग जरूरी है।
इसका पर्पस ये है अंदर आने और बाहर जाने का कि अगर कोई भी इंसान उसका अगर नियत सही नहीं है तो अंदर में कोई गलत तरीका का चीज़ लेके आ सकता है, जिससे ऑफिस के अंदर काम करने वाले लोग को खतरा हो सकता है, कंपनी का जो प्रॉपर्टी है उसको डैमेज हो सकता है। इसलिए एंट्री पे हम बैग चेकिंग करते हैं ताकि जो भी प्रोहिबिटेड आइटम्स है हम उसको वहीं पर रोक लें और अंदर आने नहीं दें। एग्जिट के समय इसलिए चेक किया जाता है ताकि कंपनी का कोई भी एसेट बाहर ना जाए, कोई भी सामान कोई लेके जा ना सके, इसके लिए हम एग्जिट में बैग चेकिंग करते हैं। बैग चेकिंग करते समय हमको क्या ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहला है, ये कोविड प्रोटोकॉल के लिए हमें बैग को अपने हाथों से टच नहीं करना चाहिए, हमें दूर से ही देखना चाहिए। और हमको जब भी कोई बैग आता है तो हमको उस पर्सन को बताना चाहिए पोलाइटली कि सर आप आपका बैग दिखाइए, वो खुद ही दिखाएगा। प्लीज शोकेस योर बैग बोल के जो वर्ड है उसको आपको यूज करना है। Dear sir, sir, madam, please showcase your bag, ये आपको बोलना है। ध्यान रखना है कि आप आपके हाथों से बैग को टच ना करें। जब भी आप बैग चेकिंग करते हैं आपको बहुत ही पोलाइट रहना चाहिए, एकदम विनम्र भाव से उनसे बोलना चाहिए, क्योंकि आप एक रिक्वेस्ट मोड पे बात कर रहे हैं। सो ये बहुत ध्यान रखने की बात है, हमको बहुत पोलाइटनेस रखना है। जब हम बैग चेक करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉकेट नहीं चेक करना है, उस बैग में जितने भी पॉकेट है आपको रिक्वेस्ट करना है कि आप हर पॉकेट दिखाइए। ये अंदर आने के समय और बाहर जाने के समय, ये दोनों समय लागू है। जब भी आप बैग चेकिंग करते हैं कृपया ध्यान रखिए कि बैग के हर जो पॉकेट रहते हैं, जितने भी जिप रहते हैं, उनको खोल ओपन करवा के आप देख सकते हैं, उसके पॉकेटों को देख सकते हैं। उनको बोलिए आप दिखाइए सर, ये वाली दिखाइए, वो वाली पॉकेट दिखाइए, वो दिखाएगा। अगर आपको लगता है कि वो दिखाने में आनाकानी कर रहा है तो उनको रिक्वेस्ट कीजिए कि ये आपका कंपनी का प्रोसेस है और हम को इसीलिए डिप्लॉय किया गया है ताकि हम इस प्रोसेस को फॉलो करें। आपसे अनुरोध है कि आप प्लीज़ कॉपरेट कीजिए, आप प्लीज़ सहयोग कीजिए चेक करने के लिए, प्लीज़ कॉपरेट, ये आपको बोलना चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखने की बात है कि जो मेल गार्ड्स होते हैं, जो मेल सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं, वो कभी भी फीमेल के बैगों को नहीं चेक करना, चाहे वो फीमेल एम्प्लॉय हो या फीमेल सर्विस प्रोवाइडर हो, आपको बैग चेक करने का अधिकार नहीं है मेल गार्डों को। ऐसे केसेस में जहाँ पर अगर महिला उपलब्ध नहीं है, महिला गार्ड उपलब्ध नहीं है, लेडी गार्ड उपलब्ध नहीं है, तो आपको उनको रोक के रखना है और आपको जो नियरेस्ट लेडी गार्ड है उनको बुला के उनको चेक कराना है। इस बात पे बहुत ध्यान रखने की बात है। सो, जब भी हम बैग चेकिंग करते हैं तो हम हमारा फोकस्ड होना चाहिए कि हम क्या चेक कर रहे हैं। हमने कई केसेस में देखा है, हम सिर्फ बैग चेकिंग एक नाम के मात्र करते हैं, मगर मुझे पता नहीं कि मैं बैग में देख क्या रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि मुझे बैग में देखना क्या है। तो जब आपको उस चीजों के लगभग कोई चीज आपको दिखता है तो आपको पता है होगा कि हाँ ये चीज अलाउड है, ये चीज अलाउड नहीं है। तो जब भी आप चेकिंग करते हैं, आप जब किसी के बैग को देख रहे हैं तो आपका फोकस्ड होना चाहिए कि आप वो बंदा कोई कंपनी का या क्लाइंट का एसेट, कोई भी एसेट कंपनी का प्रॉपर्टी को नहीं लेके जा रहा। अगर लेके जा रहा है तो उसके पास उसका नेसेसरी पास है या अप्रूवल है। बिना अप्रूवल का, बिना पास का कोई भी कंपनी का सामान अगर बाहर जा रहा है तो आपको ऐसे चीजों को रोक देना है, चाहे वो अंदर आ रहा हो चाहे बाहर आ रहा हो। अगर उसके पास पास और अप्रूवल नहीं है तो हमको उसको रोक देना है। तो जब हम बैग चेक करते हैं तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्लियर है कि हमको देखना है कि कोई भी कंपनी का आइटम बिना कागज का, बिना पास का अंदर तो नहीं आ रहा या बाहर तो नहीं जा रहा। ये चीज आपको ध्यान रखने की बात है। सेकंड है, आपको आइडेंटिफाई करना है और रिस्ट्रिक्ट करना है कोई किसी तरह का पर्सनल लैपटॉप या स्टोरेज डिवाइसेस अंदर तो नहीं आ रहा या बाहर तो नहीं जा रहा। तो पहले जब अंदर आएगा ही नहीं तो बाहर जाने का सवाल ही नहीं उठता है। तो आपको ध्यान रखना है कि किसी तरह का पर्सनल लैपटॉप्स कंपनी के अंदर ना आए, और अगर बाय द वे गलती से आ भी गया तो वो बाहर जाने के समय पे आप उसको जब चेक करेंगे और जब आप उससे पास मांगेंगे और उनके पास पास अवेलेबल नहीं होगा तो आप ऐसे चीजों को रोक देना है। स्टोरेज डिवाइसेस का बहुत तरह तरह का रूप होते हैं आजकल, जैसे पर्सनल हार्ड ड्राइव है, पेन ड्राइव है, इस तरह से जिसमें डाटा को लिया जा सकता है ऐसा चीज भी रिस्ट्रिक्टेड है। ऐसे चीजों को ना आप अंदर आने दें ना आप बाहर जाने दें। तो जब भी आप बैग चेक करते हैं तो आप ये चीज इंश्योर कीजिए कि वो बंदा कोई पर्सनल लैपटॉप या स्टोरेज डिवाइसेस अंदर तो नहीं लेके आ रहा।
आपको क्या करना है, identify and restrict any suspicious and hazardous material. So आपको जब बैग चेकिंग करते हैं, अब बैग चेकिंग में आपने देख लिया उसके पास पर्स, कोई पर्सनल लैपटॉप नहीं है या जो लैपटॉप है उसके पास उसके पास पास है। इसके अलावा आपने उसके अंदर कुछ भी अगर सस्पिशियस आइटम दिखते हैं या ऐसा डेंजरस आइटम दिखते हैं जिससे खतरा हो सकता है कंपनी का एम्प्लॉय को या कंपनी के अंदर, वैसा चीजों को आपको रोकना है। जैसे वेपन्स है, अल्कोहल है, एक्सप्लोसिव आइटम्स है, ज्वलनशील पदार्थ है ना, फ्लेमेबल, जैसे पेट्रोल डीजल लेके आ गया बोतल में भर के, या कोई फायर क्रैकर्स है जैसे पटाखे वगैरह लेके आ रहे हैं, तो ऐसे चीजों को आपको अगर बैग में दिख रहा है कि एक एम्प्लॉय इस टाइप का या कोई भी बंदा इस टाइप के चीजों को लेके अंदर आने का कोशिश कर रहा है और आपने इसको देख लिया है, तो आपको इमीडिएटली उसको रोक देना है, उनको बोल देना है कि ये आइटम अलाउड नहीं है, आप इसको अंदर लेके नहीं जा सकते हैं। ये क्लियरिटी आपको होना चाहिए जब आप बैग चेकिंग करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि बैग में मुझे क्या चेक करना है, किस चीजों को अलाउ करना है और किस चीजों को अलाउ नहीं करना है। जो भी फिर से मैं रिपीट करता हूं, अगर कोई पर्सनल लैपटॉप्स या स्टोरेज डिवाइसेस लेके आ रहा है वैसा चीजों को अलाउ नहीं करना है। अगर कोई सस्पिशियस मटेरियल लेके आ रहा है जिससे खतरा हो सकता है, जैसे हथियार लेके आ रहा है, वेपन्स, एमुनिशंस, अल्कोहल लेके आ रहा है, कोई एक्सप्लोसिव आइटम्स लेके आ रहा है या जलने वाला चीजों को लेके आ रहा है या पटाखे लेके आ रहे हैं, तो ऐसे चीजों को आपको रिस्ट्रिक्ट कर देना है। अब आपको पता चल गया है कि हम जब बैग चेकिंग करेंगे तो मुझे किस चीज़ों को ध्यान रखना है और बैग चेकिंग करते समय मुझे क्या चीज़ को देखना है। जो चीज़ रिस्ट्रिक्टेड है उसके अलावा अगर आपको कुछ दिख रहा है तो उसको आपको अलाउ कर देना है। जैसे अगर कोई लंच बॉक्स लेके आ रहा है, कोई बुक्स लेके आ रहा है, तो ये सब रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। सो जब हम बैग चेकिंग करते हैं तो मुझे बहुत ही ध्यान रखना है कि कोई भी इस तरह के से आइटम अंदर ना जाए या अंदर से बाहर ना जाए जो रिस्ट्रिक्टेड हो। तो बैग चेकिंग का पर्पस यही है। तो बहुत ध्यान से इसको करना है और इंश्योर करना है कि हम हर बैग को चेक करें जो भी अंदर आती है या बाहर जाती है। आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा कि हमको बैग चेकिंग किस तरीका से करना है। नेक्स्ट है Laptop Checking. चूंकि हम IT company में काम करते हैं और हमारा जो भी डेटा का काम होता है, कंपनी काम करता है, वो मैक्सिमम लैपटॉप पे ही काम होता है। सो, इसलिए Laptop Checking भी एक सिक्योरिटी गार्ड का ड्यूटी के में बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसको पता होना चाहिए कि लैपटॉप को किस तरीका से चेक किया जा सकता है। अभी मैंने देखा है, इस चीज को समझा है कि हम चेकिंग करते हैं मगर मुझे पता नहीं है कि किस तरीका से चेक करना है। तो आज का ट्रेनिंग इसके लिए ही है कि आपको पता चले कि लैपटॉप किस तरीका से चेक किया जाता है।
सो बेसिकली जो है लैपटॉप को तीन तरीकों में बांटा गया है। पहला है कंपनी इशूड लैपटॉप। वैसे लैपटॉप जो कंपनी ने इशू किया है उसमें डेडिकेटेड स्टिकर्स रहते हैं, उन, उनका पास रहता है। वैसे लैपटॉप जो कंपनी ने इशू किया है अपने एम्प्लॉय को, उसको हम कंपनी इशूड लैपटॉप बोलते हैं। नंबर दो, क्लाइंट इशूड लैपटॉप। ऐसा लैपटॉप जो क्लाइंट ने उनको काम करने के लिए दिया है, कंपनी ने नहीं दिया, मगर कम, कंपनी के अंदर वो किसी प्रोजेक्ट में काम करता है और प्रोजेक्ट ने उनको दिया है, वैसा लैपटॉप्स को हम क्लाइंट इशूड लैपटॉप करते हैं। ये दोनों के अलावा जो भी तरीका का लैपटॉप है उसको हम पर्सनल लैपटॉप बोलते हैं। सो बेसिकली जो लैपटॉप्स का कैटेगरी है उसको तीन भागों में बांटा गया है, company, client and personal. So जब भी हमको लैपटॉप आता है तो मुझे सबसे पहले ये चीज पता करना है कि वो कौन सा लैपटॉप है, कंपनी इशूड लैपटॉप है या क्लाइंट इशूड लैपटॉप है या पर्सनल लैपटॉप है। तीन तरह के लैपटॉप को तीन अलग-अलग तरीकों से हैंडल किया जाता है, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि आप जो लैपटॉप देख रहे हैं वो किस तरीका से लैपटॉप है। सो, अगर वो कंपनी इशूड लैपटॉप है या क्लाइंट इशूड लैपटॉप है या पर्सनल लैपटॉप है, आपको कैसे पता चलेगा? तो जब जैसे ही आपको कोई लैपटॉप दिखता है तो सबसे पहले आप उनसे पूछेंगे कि आप इस लैपटॉप का पास अगर है तो आप दिखाइए। अगर अगर आप कोई एम्प्लॉय अंदर आ रहा है और बैग चेकिंग के समय आपको लैपटॉप दिखता है तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप देखेंगे कि वो लैपटॉप कैसे ही है, तो उसको आप जैसे ही आप पास मांगेंगे उस पास में आपको पास देखने से पता चल जाएगा कि वो पास कौन सा पास है, कंपनी का इशूड वाला पास है या क्लाइंट वाला पास है। अगर ये दोनों पास उसके पास नहीं है तो इसका मतलब है कि वो पर्सनल लैपटॉप हो सकता है। सो, हमको कंपनी लैपटॉप जो भी होता है उसको पास इशू होता है, हंड्रेड परसेंट उसके पास पास होगा। सो, जब भी आपको दिख रहा है कि ये कंपनी का लैपटॉप है तो आप उससे पास मांगेंगे कि आप पास दिखाइए।
Good morning, sir.
Good morning.
Could you show me your bag, please? Show me your laptop pass, sir. Thank you, sir.
Thank you.
क्लाइंट लैपटॉप्स, बहुत सारे क्लाइंट लैपटॉप्स को पास दिया गया है और बहुत ऐसा आपके पास आएगा, एसोसिएट आपको बताएगा कि ये कंपनी का लैपटॉप नहीं है और मेरे पास पास नहीं है। तो अगर क्लाइंट इशूड लैपटॉप है और उस
अगर पास नहीं है तो उसके पास अप्रोप्रिएट अप्रूवल होना चाहिए अंदर भेजने के लिए।
Good morning, sir. Could you show me your bag, please?
Good morning.
Your laptop pass, sir.
Uh, sorry, this is the client laptop.
Client laptops are not allowed without approval, sir.
Your
रहा है या आपसे कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ रहा है, तो ऐसे केसेस में आपको करना चाहिए कि आप इमिडिएटली सुपरवाइजर को इन्फॉर्म कीजिए कि ये ऐसा क्लाइंट लैपटॉप है, उनके पास पास नहीं है। मैंने बोलने के बाद भी एसोसिएट रिक्वेस्ट कर रहा है अंदर जाने के लिए, तो सुपरवाइजर आएँगे और सुपरवाइजर आने के बाद वो इसको अप्रोप्रिएट तरीके से हैंडल करेंगे। तो अगर क्लाइंट लैपटॉप पास नहीं है, क्लाइंट लैपटॉप है मगर उसके पास पास नहीं है, तो आप बिना पास का आप अलाउ नहीं कर सकते। अगर एसोसिएट पूछ रहा है पास के लिए हम मुझे क्या करना चाहिए, तो आप जो आपको दिख रहा है C S I R T at the rate Cognizant dot com, उस पर आपको उनको ये रेफर करना चाहिए कि आप इस पे मेल लिखिए और उनसे अप्रूवल लीजिए।
Good morning, sir.
Good morning.
Could you show me your bag, please? Show me your laptop pass, sir.
Uh, this is my personal laptop.
Personal laptop is not allowed, sir.
Thank you.
Personal laptop, personal laptop strictly not allowed. किसी भी तरीका से पर्सनल लैपटॉप कंपनी के अंदर अलाउड नहीं है। तो अगर आपके बैग चेकिंग के समय अगर आपको लैपटॉप दिखता है और उसके पास पास नहीं है या अप्रूवल नहीं है, तो ऐसे लैपटॉप्स को आप पर्सनल लैपटॉप के जैसा ही ट्रीट करना है और उनको किसी भी तरीका से अलाउ नहीं करना है। एसोसिएट बोल सकते हैं कि मुझे पता नहीं था, मैंने घर से गलती से लेके आया है, आप ये आप रख लो, मैं शाम को जाने के समय लेके जाऊंगा। ऐसे केसेस में भी आपको क्या करना है, आपको उनको पोलाइटली बोलना है, सर हम लैपटॉप नहीं रख सकते हैं, आप लैपटॉप अपने तरीका से अंदर रख लीजिए, गाड़ी में है तो गाड़ी में रख लीजिए, हम हमारे डेस्क में हम लैपटॉप नहीं रखेंगे। इसके बाद भी अगर एसोसिएट आपको रिक्वेस्ट कर रहा है तो आप ऐसे केसेस को तुरंत आपके सुपीरियर को, आपके सुपरवाइजर एसोस हैं उनको फॉरवर्ड कीजिए, उनको बताइए कि एक एसोसिएट आए हैं, उनके पास पर्सनल लैपटॉप है और वो हमारे पास रखना चाह रहे हैं। अगर आपके सुपरवाइजर बता रहे हैं कि ठीक है रख लो, आप रख सकते हैं, अदरवाइज सुपरवाइजर आएगा और एसोसिएट के साथ बातचीत करेगा। मगर आपको ध्यान देना है कि पर्सनल लैपटॉप अलाउड नहीं है।
Excuse me, sir.
Yes.
Could you show me your bag, please?
Okay.
Thank you, sir.
Thank you.
During exit, बाहर जाने के समय हमको लैपटॉप कैसे चेक करना है? बाहर जाने के समय जब हम लैपटॉप चेक करते हैं उसमें तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन, तीन चीज़ों का जोड़ जरूरी है। जैसे जब अंदर आते हैं तो हम उनको उनका पास देखते हैं, वैसे ही जब बाहर जाते हैं तो हम, हम उनका पास देखते हैं। पास में उनका लैपटॉप का एसेट आईडी लिखा हुआ रहेगा और उसके अलावा उसमें उस एसोसिएट का आईडी भी लिखा हुआ रहेगा। ये दोनों आईडी का लैपटॉप का सीरियल नंबर के साथ हम मैच कराएँगे। उसके बाद उसका आईडी नंबर भी चेक करेंगे कि हाँ लैपटॉप पास का जो आईडी नंबर है और एसोसिएट ने जो आईडी पहना है दोनों का नंबर मैच कर रहा है। मतलब ये तीनों चीज जब मैच होगा, पहला लैपटॉप का सीरियल नंबर जो लैपटॉप के पीछे लिखा हुआ रहता है, लैपटॉप का पास का जो नंबर है और एसोसिएट का आईडी नंबर, अब ये तीन जब एक साथ मिलता है तब हम सोचेंगे कि हाँ ये जेन्युइन है और हम ऐसे समय में इस लैपटॉप को बाहर जाने के लिए अलाउ कर सकते हैं। अगर इस तीन चीज में से कोई एक चीज भी अगर मिसमैच हो, मैच नहीं करता हो, सपोज पास में अगर कुछ नंबर लिखा हुआ है और लैपटॉप के पीछे कुछ नंबर लिखा हुआ, दोनों मैच नहीं कर रहा है, आपको ऐसे लैपटॉप बाहर जाने नहीं देना है। अगर लैपटॉप का पास में जो नंबर लिखा हुआ है और लैपटॉप के पीछे में भी नंबर दोनों मैच कर रहा है, मगर जो लैपटॉप का पास में आईडी नंबर लिखा हुआ है, एम्प्लॉय का आईडी नंबर, और जो एम्प्लॉय लेके जा रहा है उसका आईडी नंबर दोनों में मैच नहीं हो रहा है, दोनों मिल नहीं रहा है, तो ऐसे केसेस में भी हम उस लैपटॉप को बाहर नहीं जाने देंगे, हम उसको रोक देंगे कि आपका मैच नहीं हो रहा है। और ऐसे केसेस को इमीडिएटली आपको क्या करना है, आपके सुपरवाइजर को इमीडिएट अपडेट करना है कि सर एक ऐसा केस आया है जिसमें एसोसिएट लैपटॉप ले जा रहा है, उसका सीरियल नंबर पास के साथ मिल रहा है मगर एसोसिएट का आईडी नंबर नहीं मिल रहा, या लैपटॉप का सीरियल नंबर और पास का सीरियल नंबर नहीं मिल रहा।
जब तक सुपरवाइजर नहीं आता है या सुपरवाइजर आपको नहीं बताता है, तब तक उस लैपटॉप को आप अपने कस्टडी में होल्ड में रखिएगा। एसोसिएट को, एम्प्लॉय को बहुत ही पोलाइट तरीका से बोलिएगा कि आपका ये तीनों मैच नहीं हो रहा है और आपके सुपीरियर को आपने इन्फॉर्म किया है, वो आ रहे हैं, वो आके इसको डील करेंगे। तो ये है Laptop Checking करने का तरीका।